नमिश्कार दोस्तों, आज आपके साम में एक और डिजिटल कोर्स के साथ हजिरूं, इसका नाम है Fundamentals of Digital Marketing, sponsored by Google, actually is a Google Digital Unlock और Google Digital Garage के नाम से भी बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, ये भी Microsoft के Artificial Intelligence की तरह ही free of cost है, इसमें आपको कोई पैसा नहीं देना है, कुछ नहीं देना है और ये free digital marketing course है, ठीक है, तो आएए आगे चलते हैं, देखते हैं इसके बारे में इसकी details ये है मेरा certificate, जो मैंने जो है पाया है, Google Digital Marketing के course के तुरू, और आपको भी ऐसा ही मिले का certificate, जब आप इसके level को cross कर लेंगे, बस आपको यहाँ आपको नाम है, यहाँ पे मेरा नाम है, आपको यहाँ आपको आपको नाम होगा, ठीक है चलिए आगे चलते हैं, इसकी details देखते हैं structure of course की बात कर लेते हैं, जैसे मैंने पहले बताया, it is a free certificate course by Google तो यह Google के दब से एकदम free of cost है, और दूसी चीज़, अगर आपको interest है digital marketing के काम में, कि कैसे digital marketing काम करती है, तो यह course आपके लिए ही बना है, ठीक है इस particular course में 26 module होते हैं, ठीक है, और हर एक module में उसमें text, यानि written form में, और एक video, यानि bit size video, यानि बहुत छोटी video बना करके, हर एक module में डाला गया है और उसो आप पढ़ करके या सुन करके, उस particular module को समझ सकते हैं, और समझने के बार, आपको हर एक module में चार से पांच, चार से पांच question का MCQ, जिसे quick quiz भी कहा जाता है, वो आपको मिलेगा, so that you can test your knowledge, आप अपना knowledge check कर सकते हैं, उस module का जो आपने सीखा है, ठीक, जैसे ही आप इस quick quiz को solve करते हैं, आप अगले module पर पहुंच जाते हैं, जो step है, वो आपको आगे बढ़ा देगा, लेकिन सिर्फ तभी जब आपके सारे answer सही होंगे, तभी आप दूसे module पर जाएंगे, ठीक है, दूसी चीज है, यहाँ पर पहले बता कि bit size video बनते है, bit size video को मतला पर बहुत छोटी video बनती है, minute या 2 minute की video बनती है, और उसी video को textual form में भी डाला जाता है, उसको subscribe के नाम से कर करते हैं, ठीक है, registration इस course में आपको online करना है, और email ID के थुरू करना है, ठीक, जिसमें नाम, email ID, phone number, और भी कई details हैं, जो आप जब online जाएंगे, तो आपको मिल जाएगा, अब आप एच हो जाएंगे, इस registration कैसे होगा, तो registration का link मैं इस video के description area में डाल दूँगा, वहां से जब आप register करेंगे, तो आप अपनी सारी details को बहुत ही ध्यान से भरिएगा, खास कर email ID, क्योंकि आपका जो certificate है, वह आपकी email ID पर ही भेजा जाएगा, और गलत email ID डाल देंगे, तो आपको certificate नहीं मिलेगा, ठीक है, अगला देखते हैं, यह है उसका main एक poster, जिसको मैंने जिसमें मैंने बताया था पहले कि bit size video होती है, written content यानि जिसे subscribe के नाम से जानते हैं, वो आपको उसी particular page मिलेगा, दूसरा है, यह 40 घंटे का course है, और इसका जो level है वो beginner है, मतलब एकदम basics आपको सिखाएगा, और cost के मामले में एकदम free है, आपको कोई पैसा नहीं देना है, दूसरी सबसे बड़ी चीज है कि time bound course नहीं है, कहने का मतलब है कि इसको आप minimum 10 दिन और maximum 30 दिन में पूरा कर सकते हैं, the total 40 hours है, तो जाहिर से बात आप चाहिए तो एक दिन में 4 घंटे भी कर सकते हैं, या per day 2-2 घंटे करके, आप इसको 30 दिन में भी पूरा कर सकते हैं, इस के बाद अगर आप अपने concept को revise करना चाहते हैं, तो आप अपने concept को revise कर सकते हैं, प्योंकि इसका जो login आता है, login जो link आता है वो आपके सीधे email ID पर आता है, आप सो कभी भी login करके, अपना पूरा जो आपने पढ़ा है, 26 modules में, उसको आप दुबारा revise कर करके renew कर सकते हैं, और रहे बाद Google Digital Marketing के course को follow करने की तो वो इस particular address पे जाकर के हो सकता है, यानि learn digital.withgoogle.com पे जाकर के इसको दुबारा से देखा जा सकता है, ठीक है, अगले भी चलते हैं, assessment or certification की बात करते हैं, कि आपको सारे modules पढ़ने लिखने के बाद, आपको एक 40 MCQ-based question मिलता है, जब MCQ मत इन 40 questions में से आपको 80% score करना होगा, यानि 32 questions आपके सही होने चाहिए, final test में, main है कि आपको हर एक module पे तो आपको 4-5 questions का, जो है, वो quick quiz मिलेगा ही, जिसमें आपको next level पे वो लेके जाएगा, लेकिन जब आप 26 module पूरा कर लेंगे, तो आपका एक final test होगा, जिसमें आपके 40 questions होगे, जिसमें 80% आपको score करना होगा, यानि 32 questions रही, और ताकि आप participation certificate पा सकें, ठीक, एक इसमें मैं थोड़ा सा additional कहना चाहूँगा, कि अगर मान लीजे, आप पहले attempt में fail हो जाते हैं, तो आपको और भी attempt दिये जाएंगे, ठीक है, लेकिन पहले attempt के fail होने के बाद, आपको certificate एक बार में ही मिल जा, यह बहुत आसान course है, तो अगर मैं कर सकता हूँ, तो आप भी कर सकते हैं, ठीक, अब यह गया है, आपको certificate जो है, वो आपके email ID पे आपको mail कर दिया जाएगा, जैसे ही आप final test qualify करेंगे, ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, अगले digital को उसके साथ, तब तक के लिए अपने इस channel को अपना प्यार और support ऐसे देते रहिए, thank you.